जैसे लाल गुलाल है या अदर वैरायटी और भी है तो उसमें 400 प्लस में अगर बिकता है तो किसान बेच रहा है।
जी। बेच रहा है।
और रही हाईलैंड और चिप्सोना की बात तो वो कोल्ड स्टोरेज ही करेगा।
स्टोर
हाँ thathiya mandi से खेत में बेचना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि एक तो यहाँ पैसा नगद देता व्यापारी और प्लस जो है यहाँ सामने व्यापारी देखता है और मंडी में किसान भड़बड़ाता है।
हम्म। जी। जी। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आशीष राजपूत और आप देख रहे हैं Apna Top Bharat. इस समय किसान भाइयों मौजूद हैं हम thathiya क्षेत्र में, डिस्ट्रिक्ट कन्नौज के अंतर्गत। जैसा कि आप सभी को पता है कि आज जो है कहीं ना कहीं पिछले एक बारह घंटे से मौसम ख़राब है, लेकिन मौसम ख़राब होने के चलते भी कहीं ना कहीं आलू की खुदाई बराबर जारी है। ग्राउंड पे आज आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये ग्राम पंचायत जो है कहीं ना कहीं भगतपुरवा जो पट्टी सत्तार पट्टी पड़ती है और कहीं ना कहीं सत्तार और भगतपुरा के बीच का खेत है और तिरबा thathiya रोड के बिल्कुल निकट लगा हुआ। देख सकते हैं आलू जो है, आलू की क्वालिटी ये है, आलू की क्वालिटी आपके सामने है और शायद है आ, कहीं ना कहीं सूत्रों के मुताबिक पता भी लगा है कि आलू की बिक्री जो है thathiya mandi खेत में ही हो चुकी है, thathiya mandi के भाव में। और हमारे साथ में किसान मौजूद हैं जो कि सत्तार जो पट्टी है, कड़ेरा पट्टी के पूर्व प्रधान हैं, उनका ही खेत है। और आपको बताते चलें कि आज इससे पहले भी कहीं ना कहीं एक ये चक है और इससे आगे भी आलू कहीं कहीं ना कहीं चार पाँच बीघा करीबन जो है खुदाई की है और प्रोटेक्शन भी हमें लगता है ठीक ठाक है। कितने दिन का आलू हो गया, क्या रेट बिका, ये सारी बातों का जो सवाल है आपको जवाब किसान भाई से जानते हैं क्या जवाब है। तो भैया हमें बताएं कि पहले आज कितनी खुदाई किए हैं?
आज तकरीबन वही करीब पाँच बीघा हुई है।
पाँच बीघा खुदाई किए हैं। तो कौन सा आलू था?
ये लाल गुलाल आलू है जी।
लाल गुलाल आलू है। तो लाल गुलाल आलू था और दिन कितने का हो गया ये?
ये समथिंग अस्सी दिन का आलू है जी।
अस्सी दिन का है। अच्छा, अस्सी दिन में इसकी पैदावार हमें लगता है ठीक ठाक निकली है,
पैदावार पैंतालीस से पचास पैकेट प्लस में है
पैंतालीस से पचास प्लस है, तब तो बढ़िया है।
जी जी।
अच्छा, बिक्री भी शायद हो चुकी है, तो बिक्री क्या रेट की है?
बिक्री बिक्री दो भाव में हुई है।
दो भाव में
हाँ, जो कल परसों बिका था वो चार सौ के समथिंग था, ये चार सौ पाँच में है
चार सौ पाँच रुपये की आज हुई है।
जी जी जी।
अच्छा, खेत में बिक्री मतलब अगर thathiya mandi की अपेक्षा देखा जाए तो खेत में ज़्यादा बेहतर रहती है हमें लगता है अपने यहाँ।
हाँ, thathiya mandi से खेत में बेचना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि एक तो यहाँ पैसा नगद देता व्यापारी और प्लस जो है यहाँ सामने व्यापारी देखता है और मंडी में किसान भड़बड़ाता है।
हम्म। जी। जी जी।
क्योंकि कानपुर के अपेक्षा thathiya mandi में जो आलू की बिक्री होती है वो पैकेट के हिसाब से होती है और कानपुर की मंडी में मन के हिसाब से होती है।
जी। जी। जी।
इसीलिए किसान मंडी में thathiya aalu mandi में ले जाने से कतराता है।
कतराता है।
जब वहाँ मंडी में जिस दिन मन से बिक्री होने लगी, आदमी वहीं जाके बेचेगा।
अच्छा, एक और कहीं ना कहीं मंडी के ऊपर आशंका किसानों ने जताई है कि अगर ये मंडी जो है कहीं ना कहीं पेमेंट के फंसने की चांसेस तो हैं ही हैं, लेकिन अगर रात की मंडी होने के बावजूद अगर दिन में हो जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
हाँ, पिस हाँ लोकल किसानों के लिए बहुत अच्छा रहेगा।
हाँ।
और दूसरी बात यह है कि पिछले अपेक्षा साल इस साल आ, आ, मंडी में आलू बहुत कम गया है।
जी।
यहाँ से व्यापारी बाहर ले गए प्लस कानपुर भी हमारा भी आलू कहीं बिका गया है।
हम्म।
और पेमेंट के मामले में वहाँ थोड़ा दिक्कत होती किसान
अच्छा, समय से पेमेंट ना होने के कारण जो है किसान भी थोड़ा रुष्ट रहता है।
किसान नहीं जा पाता।
अच्छा, हम एक जानकारी और लेना चाहेंगे कि अपने यहाँ क्षेत्र की अगर बात करें तो खुदाई कैसी क्या चल रही है अभी अभी के अगर टाइम पे देखें?
खुदाई अब तो बिल्कुल लास्ट पे ही है। अब जो समथिंग वही पाँच से दस दिन बाद में जो है पक्की सीजन की खुदाई होना चालू हो जाएगी।
जी। हम्म।
अब
अच्छा, अपने निकट एक और आपकी बार जो है प्लस पॉइंट निकल के आया है कि अपने क्षेत्र में दो कोल्ड स्टोरेज नए हुए हैं। अब इस इस बार समय लगता है पूर्णता जो है शुभारंभ भी उनका हो जाएगा, तो व्यापार भी बढ़ेगा। अब किसानों की इस समय क्या मूड में चल रहा है कि इस समय वो कोल्ड करना चाहते हैं या फिर कहीं ना कहीं आप ग्राउंड पे रहते हैं, किसानों से जुड़े हुए हैं, तो क्या मूड है कि कितना रेट मिलता रहे तो वो बिक्री अभी करने की सोचेंगे?
देखिए 400 के समथिंग अगर प्लस में रहता है जैसे नया आलू है हालैंड और चिप्सोना को छोड़कर जैसे लाल गुलाल है या अदर वैरायटी और भी है तो उसमें 400 प्लस में अगर बिकता है तो किसान बेच रहा है।
जी जी। जी। बेच रहा है
और रही हाईलैंड और चिप्सोना की बात तो वो कोल्ड स्टोरेज ही करेगा।
स्टोरेज। अच्छा, जो अच्छा बीजा है वो तो स्टोरेज में जाना ही जाना है।
जी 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 जी।
अच्छा, एक बात और है कि 2023 में जिस प्रकार से आलू किसानों के लिए बहुत ही दर्दनाक साल रही है और बहुत बड़ी चपेट लगी है, तो उसको देखते हमें लगता है कि अब की बार अगर 400 450 जैसा कि आपने बताया वो रेट मिलता रहे तो हमें लगता है किसान जो है ज़्यादा से ज़्यादा निपटाने की कोशिश करेगा।
हाँ अभी पक्की सीजन में भी अगर भाव 400 प्लस में रहा तो किसान अपने खेत से ही बिक्री करेगा।
जी। करेगा, ये बात बिल्कुल। धन्यवाद आपका।
क्योंकि चूँकि पिछले साल आलू का जो किसान को कोई प्रॉफिट नहीं हो पाया।
जी जी, बताएं बताएं। जी बिल्कुल नहीं, और हमें लगता है कि पाँच सौ के करीबन पैकेट बिकना चाहिए तब किसानों की लागत और जो है दो चार पैसे।
हाँ तब तब उसमें प्रोडक्शन के आधार पर अच्छा प्रोडक्शन आता रहे और प्लस जो है आलू की वैरायटी अच्छी हो 500 का भाव मिलता रहे तो किसान को कोई घाटा नहीं होता।
हाँ हाँ। जी जी। कोई घाटा नहीं है, तब ये मानो कि दो चार पैसे जो है वसूल हो रहे हैं, ये बात
जी जी। नहीं तो दो साल से किसान आलू में तीन साल से घाटा ही उठा रहा है।
बिल्कुल। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जिस प्रकार से किसान भाइयों आप लोगों ने देखा, आपको आलू भी दिखाते चले। अच्छा, ये भी आलू आपके पास में ही लगा हुआ है, ये कितने दिन का हो गया?
जी जी जी।
ये
ये भी समथिंग पचासी दिन का है।
पचासी दिन का।
जी।
अच्छा, इसका भी हमें लगता है प्रोटेक्शन पैदावार अच्छी खासी निकलेगी।
हाँ ये ये सफ़ेद पुखराज है और ये कोल्ड स्टोरेज के लिए ही है।
हाँ, स्टोरेज के लिए। अच्छा, इसमें हमें लगता है कि दो टाइप का जो बीजा रहेगा, दो टाइप का बनेगा।
जी, इसमें ये बम्फड़ एक ये टाइप का हो गया, प्लस दुफाड़ भी रहेगा, गुल्ली का तो नाम ही नहीं।
हाँ, गुल्ली का तो नाम ही नहीं है, बिल्कुल राइट बात है। तो इसकी खुदाई कब से करेंगे आप?
इसकी खुदाई थोड़ा बेल है अभी, वो ख़त्म हो जाए खेत से, फिर उसके बाद जो है प्लांटर से खुदाई होती है।
हाँ हाँ हाँ, प्लांटर से इसकी ज़रूर होगी।
जी।
तो देखिए किसान भाइयों, आप देख भी सकते हैं अभी बेल जो है कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो पिछले कुछ दिनों पहले पंद्रह दिन लगातार मौसम ख़राब रहा, उसके चलते अगर आसपास के एरिया की बात करें तो खेतों की जितनी भी बेल थी, बेल पत्तियां बिल्कुल नष्ट हो गई हैं। ऐसे में क्या है, कहीं ना कहीं किसानों ने एक आंकड़ा लगाया था कि जो आलू की पैदावार है दो चौबीस में काफ़ी कम होगी। कोल्ड स्टोरेज जो भरने के चांसेस हैं वो थोड़े कम दिख रहे हैं, लेकिन आज आंकड़ा ये निकल के आया कि बेल अभी थोड़ी बहुत जिसकी जा भी चुकी है उसका भी पैदावार कुछ कम नहीं होगा। देख सकते हैं आलू अच्छे खासी क्वालिटी में आपको दिख रहा है, गुल्ला का इसमें कोई भी नाम निशान नहीं है। फिलहाल की बात करें तो ये आलू जो आपके सामने दिख रहा है ये आलू आज खुदा था और इसका रेट जो है चार सौ पाँच रुपये बिका है खेत से ही। तो मुझे लगता है जहाँ तक कि मंडी से अच्छे रेट में यहाँ आलू भी बिक गया है और यही एक कारण है कि अच्छे रेट किसानों को खेतों में मिल जाते हैं, तो वो जो है कहीं ना कहीं भटकना नहीं चाहते हैं कि thathiya mandi जैसी जगह पे जाके और वो भटकने का कार्य करें। तो इस वीडियो को किसान भाइयों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो है आज की जो जानकारी है ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक पहुँचे। दोस्तों धन्यवाद।